Hello students, welcome to Manzil Bharat classes. और आज मैं आप सबके लिए लाया हूं hydro power projects Jammu and Kashmir के। इंपॉर्टेंट टॉपिक है आपके कांस्टेबल एग्जाम के लिए और इस टॉपिक को बहुत ही अच्छे वे में कवर करेंगे। देखेंगे कौन कौन से पावर प्रोजेक्ट्स है जो इंपॉर्टेंट है और उनमें आपने याद क्या क्या रखना है, चाहे वो रिवर हो या उस प्रोजेक्ट की कैपेसिटी हो या और भी कोई पॉइंट, सब कुछ हम देखेंगे। तो स्टार्ट करते हैं आज का lecture, hydro power projects in Jammu and Kashmir. तो सबसे पहले जो मैं आपको बताऊंगा कि जब भी हम ये टॉपिक पढ़ते थे पहले तो हम क्या-क्या चीजें याद रखते थे, वो आपके लिए भी इंपॉर्टेंट हो जाती है। और उसके बाद गवर्नमेंट का जो डेटा है पावर प्रोजेक्ट्स के रिलेटेड वो सारा हम देखेंगे और उसमें जो जो हमारे लिए काम की चीजें हैं वो सब हम निकालेंगे। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर। सबसे पहले जो जम्मू एंड कश्मीर है ये एक हाइड्रो पावर जनरेटिंग यूटी है। मतलब जम्मू एंड कश्मीर के पास बहुत ही ज्यादा पोटेंशियल है हाइड्रो पावर जनरेट करने के लिए, पानी से बिजली बनाने के लिए, पानी से इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करने के लिए बहुत ही ज्यादा पोटेंशियल है। अब कितना पोटेंशियल है जम्मू एंड कश्मीर यूटी के पास, तो हम जब पढ़ते थे पहले तो लद्दाख इंक्लूडिंग, तो हम बोलते थे 20,000 मेगावाट पोटेंशियल है जम्मू एंड कश्मीर के पास किस चीज का, पानी से इलेक्ट्रिसिटी बनाने का। याद रख लेना चीजों को, 20,000 मेगावाट। और ये क्वेश्चन आज भी आता है कि जो जम्मू एंड कश्मीर स्टेट है तो इसका हाइड्रो पावर पोटेंशियल क्या है, तो 20,000 मेगावाट। अब आगे ये जो 20,000 मेगावाट है इसमें पूरा का पूरा अभी आइडेंटिफाई नहीं हुआ। ये पता है कि 20,000 मेगावाट का पोटेंशियल है हमारे पास जे एंड के के पास, लेकिन इसमें से जो आइडेंटिफाई हुआ है वो 16,475 मेगावाट है। और आप ये याद रखोगे टोटल जो हमारा पोटेंशियल है वो कितना है, 20,000 मेगावाट, और आइडेंटिफाई कितना हुआ है 16,475 मेगावाट। मतलब ये वो पोर्शन है कि इतनी बिजली आइडेंटिफाइड है कि ये हम बना सकते हैं, ये हमारा पावर पोटेंशियल है। और मैं आपको बताऊं कि इस 16,000 में भी खाली 20% है जिसको हमने यूज किया है। टोटल कितना है 20,000, 20,000 में आइडेंटिफाई कितना है 16,000, अप्रॉक्स बोल रहा हूं, और उस 16,000 का भी 20% ही अभी हमने यूज किया है। ये जो सारा डेटा है ना पुराना है, अभी मैं आपको लेटेस्ट जो गवर्नमेंट का डेटा है वो सारा बताऊंगा। बस बने रहो इस लेक्चर में, अच्छे से चीजों को समझो, जो जो इंपॉर्टेंट है मैं खुद बताऊंगा। आगे चलते हैं।
अब देखो जो ये हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट्स है, ऑब्वियसली आप रिवर का पोटेंशियल यूज करके इलेक्ट्रिसिटी बनाते हो, और जम्मू एंड कश्मीर में बड़े सारे रिवर्स है, तो आपने याद रखना है जो चिनाब नदी है, चिनाब नदी जो जम्मू एंड कश्मीर की है, इसका सबसे ज्यादा पावर पोटेंशियल है, सबसे ज्यादा highest power potential power projects के लिए। और आप आगे जो लिस्ट देखोगे ना पावर प्रोजेक्ट्स का, आप देखोगे सबसे ज्यादा प्रोजेक्ट्स ही आपको चिनाब नदी पे मिलेंगे। और यहां पे डेटा भी दिया हुआ है, आप ये देख लोगे, कोई इशू नहीं। याद क्या रखना है कि चिनाब का सबसे हाईएस्ट है, उसके बाद झेलम का है, इंडस का है, रावी का है, नॉट इंपॉर्टेंट। सबसे ज्यादा किसका है? चिनाब का। और जो मैंने सबसे पहले पॉइंट्स बताए, आई होप आपको याद रहा, टोटल 20,000, उसमें 16,000 और उसमें भी खाली 20%। आई होप आपको चीजें समझ में आ रही है। तो हम चलते हैं आगे। अब देखो यहां से स्टार्ट होता है हमारा गवर्नमेंट का डेटा, जो हमारा लेटेस्ट डेटा है। यहां पे आप देख भी सकते हो 2017-23 की स्टडी है और ये गवर्नमेंट डॉक्यूमेंट है जो मैं आपके सामने ला रहा हूं। और जब मैं आपको पीडीएफ प्रोवाइड करूंगा, मैं उसके साथ ये डॉक्यूमेंट भी अटैच करके आपको दे दूंगा। अब यहां पे ध्यान दो, जो exploitable large hydro power potential from hydro electric projects, ध्यान रखना लार्ज हाइड्रो पावर पोटेंशियल, उन प्रोजेक्ट्स की बात करेंगे जिनका हाइड्रो पावर पोटेंशियल क्या है, लार्ज है। कितना है, हम उन प्रोजेक्ट्स की बात करेंगे यहां पे जिनका पोटेंशियल अबव 25 मेगावाट है। पहले मैंने आपको बताया था कि जम्मू एंड कश्मीर यूटी का पोटेंशियल या जम्मू एंड कश्मीर स्टेट का पोटेंशियल क्या था, और उसके बाद फिर मैंने आपको बताया उसमें हम कितना यूज कर रहे हैं और आइडेंटिफाइड कितना है। अब मैं बता रहा हूं कि उन प्रोजेक्ट्स का लिस्ट मैं बताऊंगा जिनका पोटेंशियल 25 मेगावाट से ऊपर ऊपर का है, और यही प्रोजेक्ट आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। और सबसे पहला पॉइंट जो आप याद रखोगे कि ये जो लार्ज पावर प्रोजेक्ट्स है हमारे जम्मू एंड कश्मीर में, ये कुल मिला के कितने हैं? 32 है। कितने? 32 प्रोजेक्ट्स, याद रख लेना, कुल मिला के 32 लार्ज हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट्स है हमारे जे एंड के में, और आप ये याद रखोगे। और उन 32 प्रोजेक्ट्स का कितना इंस्टॉल्ड कैपेसिटी है, 12,264.5। याद रख लेना इस चीज को। ये जो है ये हमारे पास लार्ज हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट्स है 32, 32 के 32 हम यूज नहीं कर रहे हैं, इनमें से कितने यूज कर रहे हैं, कितने अंडर कंस्ट्रक्शन है वो मैं बताऊंगा। और ये जो 32 है ये हमारे पास है लार्ज हाइड्रो पावर पोटेंशियल है इन प्रोजेक्ट्स का, और कैपेसिटी क्या है 12,264। ये आप याद रखोगे। कितने प्रोजेक्ट्स है? 32। अब मैं क्या करूंगा, ये 32 का आपको लिस्ट बता दूंगा और फिर मैं आपको बताऊंगा इस 32 में याद क्या-क्या रखना है। और जब हम ये 32 का लिस्ट भी देखेंगे हमें बहुत सारी चीजें पता चल जाएंगी।
तो यहां पे ये इन 32 प्रोजेक्ट्स का लिस्ट है जो लार्ज हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट्स है जिनकी कैपेसिटी 25 मेगावाट से क्या है, ज्यादा है, याद रख लेना, अबव 25 मेगावाट। अब देखो यही प्रोजेक्ट्स हमारे इंपॉर्टेंट भी हो जाते हैं और इन्हीं पे आपका क्वेश्चन भी बनेगा। अब देखो 32 के 32 मैं आपको बता दूंगा यहाँ पे जो जो इंपॉर्टेंट है, और बाद में इन 32 में भी क्या-क्या चीजें एग्जाम के हिसाब से इंपॉर्टेंट है वो भी मैं बताऊंगा। इनमें से हम कौन से यूज कर रहे हैं, कौन से अंडर कंस्ट्रक्शन है, वो भी डिस्कस करेंगे। देखो सबसे पहले, सबसे पहला प्रोजेक्ट है उरी 1, याद रख लेना उरी 1। देखो उरी 1 और उरी 2 को एक साथ डिस्कस करते हैं, याद रख लेना। हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट का नाम क्या है? उरी। उरी 1 भी है, उरी 2 भी है, ठीक है। ये उरी 1 उरी 2 आपके उरी में आते हैं, जहलिम नदी पे। किधर है? जहलिम नदी पे, याद रख लेना। पावर प्रोजेक्ट आप क्या कर रहे हो? वाटर से इलेक्ट्रिसिटी बना रहे हो, ठीक है। एक जगह पानी को जमा किया, ठीक है, और नीचे फिर एकदम से पानी को छोड़ा जाता है, टरबाइन रोटेट होता है और इलेक्ट्रिसिटी बनती है। हमें उसमें नहीं जाना, आपने बस याद रखना है जम्मू एंड कश्मीर में कौन से हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट्स है, उनकी कैपेसिटी क्या है, वो कितनी इलेक्ट्रिसिटी बनाते हैं और किस नदी पे है, ये इंपॉर्टेंट है। और मैं यहां पे बता रहा हूं, सबसे पहले क्या याद रखोगे, उरी 1 और उरी 2 किस नदी पे है? जहलिम नदी पे। जहलिम नदी का सोर्स कहां है? वेरीनाग, याद रख लेना। और मैं आपको बताऊं ये उरी 1 उरी 2 किस डिस्ट्रिक्ट में आता है? बारामूला डिस्ट्रिक्ट, याद रख लेना चीजें। और कैपेसिटी इंपॉर्टेंट, देखो सब प्रोजेक्ट्स की कैपेसिटी आपने याद नहीं रखनी, लेकिन कुछ की कैपेसिटी आपने याद रखनी है, इंपॉर्टेंट हो जाता है। देखो उरी 1 की कैपेसिटी है 480 मेगावाट, दो तीन बार रिवाइज करोगे ना याद हो जाएगा। और उरी सेकंड की कैपेसिटी है 240 मेगावाट, देखो 240 को डबल करोगे ना 480 बन जाएगा। तो सेकंड की कैपेसिटी उरी 1 से हाफ है, तो याद रख लेना, ठीक है। उरी 1 उरी 2 याद रहा ना, कहां पे है? बारामूला में। किस नदी पे? झेलम पे। अच्छा एक और प्रोजेक्ट है लोअर झेलम। लोअर झेलम में तो नाम से ही पता चलता है किस नदी पे, झेलम नदी पे। अब झेलम नदी में कहां पे, ये भी बारामूला में है, याद रखोगे। अब ये जो लोअर झेलम का प्रोजेक्ट है इस पे अभी तक क्वेश्चन तो नहीं बना, बस एक बार देख लेना। कैपेसिटी इसकी 105 है, ठीक है। देखो उरी 1 उरी 2 इंपॉर्टेंट है, इस पे क्वेश्चन बनता है, इस पे क्वेश्चन पूछा भी गया है, याद रख लेना चीजों को। अच्छा आगे जो फोर्थ प्रोजेक्ट है वो है अपर सिंध। अपर सिंध नाम से ही पता चलता है, देखो ये सिंध नाला पे है, और अगर आपको पता है सिंध रिवर आपका, देखो एक होता है इंडस, इंडस को भी सिंधु बोलते हैं, एक आपका सिंध नाला है जो कहां पे मिलता है? गांदरबल में। कहां पे? गांदरबल डिस्ट्रिक्ट में। और ये अपर सिंध आपका जो हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट है कहां पे है? गांदरबल डिस्ट्रिक्ट में। देखो आगे भी चीजें आ जाएंगी, आपको सब कुछ समझ में आ जाएगा। नेक्स्ट जो बात करेंगे इंपॉर्टेंट है किशन गंगा प्रोजेक्ट। देखो जहां जहां मैं मार्क कर रहा हूं ना, ये चीजें आपने याद रखनी है, जहां मार्क नहीं कर रहा हूं मत याद रखो।
उरी वन उरी टू याद रखोगे, ठीक है। लोअर जहलिम कहां पे है याद रखोगे। अब मैं बता रहा हूं अपर सिंध कहां पे है, गांदरबल डिस्ट्रिक्ट में। अब याद रखना है किशनगंगा, किशनगंगा इंपॉर्टेंट है क्योंकि आपको पता, देखो इस लेक्चर में आपको इंडस वाटर ट्रीटी का जो इकोनॉमी वाला पार्ट है ना, कि फायदा क्या है उसका इंडस वाटर ट्रीटी का, या हमें नुकसान क्या है उस ट्रीटी का, वो भी पता चल जाएगा। क्योंकि ये जो सारे पावर प्रोजेक्ट्स है उसी ट्रीटी के हिसाब से बनाए जाते हैं, क्योंकि वो ट्रीटी वायलेट नहीं होनी चाहिए। अब इंडस वाटर ट्रीटी क्या है मैं पढ़ा चुका हूं, जिसको नहीं पता वो लेक्चर देख लेगा, ठीक है। तो किशन गंगा आपका कहां पे है? किशन गंगा पावर प्रोजेक्ट आपका बांडीपुरा डिस्ट्रिक्ट में है। किस डिस्ट्रिक्ट में है? बांडीपुरा, याद रख लेना, इंपॉर्टेंट है। और इसकी कैपेसिटी कितनी है? 330 पूछी जाती है, 330 मेगावाट आपकी कैपेसिटी है किसकी? किशन गंगा पावर प्रोजेक्ट की। और किशन गंगा पावर प्रोजेक्ट बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये हमेशा एक डिस्कशन का टॉपिक रहा है इंडिया और पाकिस्तान के बीच में, क्योंकि जब ये बनाया गया पाकिस्तान ने बोला इंडस वाटर ट्रीटी तो वायलेट होती है, इसको बंद कर दो। तो बाद में इसमें आपको पता है जो भी मसले होते हैं वो वर्ल्ड बैंक जाते हैं, वहां पे फिर फैसला होता है इसका। इंडस वाटर ट्रीटी में वर्ल्ड बैंक आपका क्या है, मीडिएटर है ना, और अगर वहां से भी मसला हल ना हो तो फिर कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन। चलो ये तो सारा इंडस वाटर ट्रीटी का है, आपने यहाँ पे पावर प्रोजेक्ट्स को याद रखना है, कैपेसिटी को याद रखना है, रिवर को याद रखना है। अच्छा, किशन गंगा प्रोजेक्ट किस नदी पे है? किशन गंगा नदी पे ही है। किशन गंगा नदी आपकी जहलम की ट्रिब्यूटरी है, और किशन गंगा को पाकिस्तान में क्या बोला जाता है? नीलम नदी, याद रख लेना, नीलम नदी। अच्छा, अगला प्रोजेक्ट है हमारा सिक्स, दुलहस्ती। दुलहस्ती इंपॉर्टेंट प्रोजेक्ट चिनाब नदी पे, किधर है? चिनाब नदी पे दुलहस्ती। दुलहस्ती आपका किश्तवाड़ डिस्ट्रिक्ट में है, और दुलहस्ती की कैपेसिटी कितनी है? 390 मेगावाट। कितनी है? 390 मेगावाट, याद रख लेना। छह प्रोजेक्ट मैंने बता दिए, आपने याद रखने हैं। उरी मैंने डिस्कस किया, बारामूला में हमने किशनगंगा डिस्कस किया, दुलहस्ती डिस्कस किया। ये वो बता रहा हूं जो आपने याद रखने ही रखने हैं, और इनकी कैपेसिटीज मैंने डिस्कस कर ली। अगर याद नहीं भी रहता है लेक्चर को रिपीट में देखना, डेफिनेटली याद रहेगा। आगे बढ़ते हैं, ये क्या बता रहा हूं मैं, 32 प्रोजेक्ट्स बता रहा हूं जो main large hydro power projects है आपके जम्मू एंड कश्मीर के। इसी 32 में आपका क्वेश्चन निकलेगा, और इन 32 में क्या क्या याद रखना है वो मैं बता रहा हूं यहां पे। आगे बढ़ते हैं, तो नेक्स्ट जो पावर प्रोजेक्ट है वो सलाल। सलाल आपने सुना भी होगा, इस पे क्वेश्चन बहुत बनता है। जो सलाल प्रोजेक्ट है ये भी आपका किधर है? चिनाब नदी पे, और डिस्ट्रिक्ट आई होप आपको पता होगा रियासी डिस्ट्रिक्ट है। रियासी डिस्ट्रिक्ट में आपका सलाल पावर प्रोजेक्ट है, और इसकी कैपेसिटी याद रखना, क्वेश्चन पूछते हैं 690 मेगावाट। देखो ऑफिशियल डॉक्यूमेंट से आपको चीजें बता रहा हूं, तो बस इस लेक्चर को अच्छे से देखो, डेफिनेटली आपका क्वेश्चन निकल जाएगा।
आगे बढ़ते हैं, देखो एट्थ और नाइन्थ साथ में डिस्कस करते हैं। बगलिहार पावर प्रोजेक्ट, जिन्होंने श्रीनगर से जम्मू ट्रेवल किया है उनको बगलिहार पावर प्रोजेक्ट के बारे में ऑलरेडी पता होगा। आपके रास्ते में रामबन डिस्ट्रिक्ट में आता है बगलिहार पावर प्रोजेक्ट। और ये जो बगलिहार है ये दो यूनिट्स है, बगलिहार फर्स्ट, बगलिहार सेकंड। किस नदी पे है? चिनाब नदी पे, याद रख लेना। किस नदी पे है? चिनाब नदी पे आपका बगलिहार पावर प्रोजेक्ट। और याद रखना इसके दो यूनिट्स है और दोनों यूनिट्स की कैपेसिटी 450 मेगावाट है। एक यूनिट की कैपेसिटी 450 मेगावाट और दूसरे यूनिट की भी कैपेसिटी 450 मेगावाट। अगर टोटल कैपेसिटी की बात करें तो वो कितना हो जाएगा? 900 मेगावाट, याद रख लेना। आई होप चीजें समझ में आ रही है। नेक्स्ट है हमारा सेवा प्रोजेक्ट। ये आपका सेवा रिवर पे है, याद नहीं भी रखोगे कोई टेंशन नहीं, आपके कठुआ में आता है सेवा प्रोजेक्ट, ठीक है, आपके रावी की ट्रिब्यूटरी है सेवा। इलेवेंथ हम डिस्कस करेंगे परनई। परनई आपका सुरन में आता है, सुरनकोट, सुरनकोट आपका पुंछ में आता है, इतना याद रखो, इसमें नॉट इंपॉर्टेंट लेकिन पता होना चाहिए। आगे चलते हैं रेटले। रेटले इंपॉर्टेंट है, रेटले या रेटल पावर प्रोजेक्ट इंपॉर्टेंट है। एक तो आपका चिनाब नदी पे है, देखो मैंने आपको ऑलरेडी बताया कि मैक्सिमम पावर प्रोजेक्ट किस नदी पे, चिनाब पे। चिनाब का ही सबसे ज्यादा पोटेंशियल है ना, जो मैंने पहले भी बताया था। अब जो ये रेटले है आपका कहां पे, किश्तवाड़ में। कहां पे? किश्तवाड़ में। रेटले पावर प्रोजेक्ट आपका किश्तवाड़ डिस्ट्रिक्ट में आता है और इसकी कैपेसिटी कितनी है, 850 मेगावाट, याद रखना है, इंपॉर्टेंट है। जिस जिसकी कैपेसिटी मैं मेंशन कर रहा हूं वो कैपेसिटीज आप याद रखोगे, चाहे मैंने सलाल 690 बोला, चाहे मैंने बगलिहार 1 एंड 2 का 900 बोला मिला के, और रेटल का 850 बोला, या इससे पहले जो भी मैंने डिस्कस किए, आपने ये कैपेसिटीज याद रखनी है, ठीक है। पूरी की मैंने बताई, आपने याद रखनी है, ठीक है। तो जो जो मैं बता रहा हूं इंपॉर्टेंट है वो आपने ध्यान में रखना है। हम चलते हैं आगे। देखो नेक्स्ट है आपका लोअर कलनई। लोअर कलनई आपका किश्तवाड़ में है, कलनई आपकी ट्रिब्यूटरी है चिनाब की, याद रख लेना। पकलदुल इंपॉर्टेंट है, पकलदुल इंपॉर्टेंट है क्योंकि इंडस वाटर ट्रीटी के हिसाब से इस पे भी डिस्कशन हुई है, क्योंकि ये भी बोला गया था कि पकलदुल इसको वायलेट करता है इंडस वाटर ट्रीटी को, तो फिर पाकिस्तान से कमेटी आती है, इस प्रोजेक्ट को इंस्पेक्ट करती है, जिसपे फिर फाइनली आजकल जो इंडिया से नोटिफिकेशन गई है कि इंडस वाटर ट्रीटी को मॉडिफाई किया जाए। ये Indus water treaty one sided है, इंडिया को इससे बहुत कम फायदा मिलता है। क्यों? क्योंकि जो पावर पोटेंशियल है ना हमारा, वो हम पूरे तरीके से उसको यूज नहीं कर पाते।
तो ये चीजें बोली जाती है, बाकी इसके अलग भी पॉइंट्स है, ये भी बोला जाता है, बड़े सारे ऐसे एक्सपर्ट्स है जो बोलते हैं इंडस वाटर ट्रीटी अच्छी है, ये होनी चाहिए और इससे बड़े सारे हमें फायदे भी है। तो इसमें दोनों साइड्स देखने को मिलते हैं। तो पकलदुल को यहाँ पे देखते हैं, पकलदुल आपका मरुसुदर पे है, इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन पूछा जाता है। पकलदुल पावर प्रोजेक्ट आपका मरुसुदर नदी पे है। कहां पे है? मरुसुदर। मरुसुदर कौन है या मरुसुदर कौन सी नदी है? मरुसुदर आपकी चिनाब की ट्रिब्यूटरी है। किसकी ट्रिब्यूटरी है? चिनाब की, याद रख लेना, चिनाब नदी की ट्रिब्यूटरी मरुसुदर। और इसकी कैपेसिटी इंपॉर्टेंट है, पूछा जाता है थाउजेंड मेगावाट, याद रख लेना। मरुसुदर की कैपेसिटी क्या है? थाउजेंड मेगावाट। ये मैं क्या बता रहा हूं, थर्टी टू प्रोजेक्ट्स जिनकी कैपेसिटी ग्रेटर देन ट्वेंटी फाइव मेगावाट है और यही प्रोजेक्ट्स इंपॉर्टेंट है। पावर पोटेंशियल कितना है यूटी का या स्टेट का कितना था? ट्वेंटी थाउजेंड मेगावाट। बाकी चीजें मैंने बता दी, जहां जहां स्ट्रेस डाल रहा हूं चीजें समझो, पॉइंट्स पढ़ो, देखो ऑफिशियल डॉक्यूमेंट से आपको चीजें बता रहा हूं, तो हर एक चीज को समझो। अच्छा, नेक्स्ट है आपका किरू और कंवर और किरथाई, तीनों को एक साथ डिस्कस करता हूं। किरू, कंवर और किरथाई तीनों के तीनों प्रोजेक्ट चिनाब नदी पे है, याद रख लो, बात खत्म। कैपेसिटी याद रखने की जरूरत नहीं, जहां पे मैं बोल रहा हूं वो याद रखो। अच्छा, सवालकोट, सवालकोट की बात करते हैं। सवालकोट आपका रामबन डिस्ट्रिक्ट में है, ये भी आपका चिनाब नदी में ही आता है। कैपेसिटी जाने दो, जो इंपॉर्टेंट है बता रहा हूं आपको, पीडीएफ मिल जाएगा, एक बार नजर मार लेना, गो थ्रू हो जाना, डेफिनेटली क्वेश्चन निकल जाएगा। बस पढ़ते रहो, मेहनत करते रहो। चलते हैं आगे। अठारह प्रोजेक्ट हो गए, थर्टी टू है, जो इंपॉर्टेंट है बता रहा हूं। देखो नाइनटीन्थ है हमारा न्यू गांदरबल, अब नाम से ही पता चल रहा है गांदरबल डिस्ट्रिक्ट में होगा, सिंध नाला नॉट इंपॉर्टेंट। अच्छा, और एक है उरी वन स्टेज सेकंड, झेलम नदी पे, ऑलरेडी मैंने उरी वन और उरी टू आपको बता दिया, ये भी वहीं पे आ जाता है, नॉट इंपॉर्टेंट, वो इंपॉर्टेंट है। अच्छा, किशन गंगा सेकंड, किशन गंगा नदी पे, याद रखना, उतना टेंशन नहीं है, तो जो इंपॉर्टेंट है वो मैं बता रहा हूं। चंदनवारी आपका पहलगाम में, गंगबल आपका गांदरबल में, किरथाई आपका किश्तवाड़ में, चिनाब पे। देखो ये लेस इंपॉर्टेंट है तभी यहां पे सीधे जा रहा हूं। ट्वेंटी फोर हो गए, इस लिस्ट को दो तीन बार देख लेना, पीडीएफ देख लेना, डेफिनेटली आपको चीजें याद रह जाएंगी। और नेक्स्ट हम आगे बढ़ते हैं, बुरसर आपका मरुसुदर, मरुसुदर मैंने बताया चिनाब की ट्रिब्यूटरी है, नॉट इंपॉर्टेंट यहाँ पे। उज, उज प्रोजेक्ट उज नदी पे है, उज ट्रिब्यूटरी है रावी की, याद रख लेना, कैपेसिटी भी याद रखना, एक सौ छियानवे मेगावाट याद रख लेना।
अच्छा, दुलहस्ती का स्टेज सेकंड, दुलहस्ती मैंने बताया था किश्तवाड़ में है, चिनाब नदी पे, ये स्टेज सेकंड है, 260 मेगावाट, याद रख लेना। अच्छा, उसके अलावा देखो यहां पे एक साथ बता रहा हूं, शेमनोट, बेरिनियम, बिचलरी, वार्ड वन या अंस वन, ये भी कुछ और पावर प्रोजेक्ट्स है लेकिन उतने इंपॉर्टेंट नहीं हो जाते। ये देखो कुल मिला के मैंने आपको 32 पावर प्रोजेक्ट्स बता दिए। अब हमें देखना है इन 32 में इंपॉर्टेंट कौन से है। वैसे जब मैंने ये लिस्ट एक्सप्लेन किया ना, मैंने इंपॉर्टेंट आपको बता दिए, लेकिन अब मैं इंपॉर्टेंट कैसे बताऊंगा आपको, मैं इस 32 में आपको बताऊंगा कि हम कितने यूज कर रहे हैं, जिनकी इलेक्ट्रिसिटी हम यूज कर रहे हैं अभी के अभी, और कितने हैं जो अंडर कंस्ट्रक्शन हैं। कुछ और भी है जिन पे किसी पे डिस्प्यूट चल रहा है, किसी पे कोई और मसले चल रहे हैं, किसी को गवर्नमेंट ने बंद कर दिया, लेकिन हम क्या देखेंगे इन 32 में वो कौन से हैं जो हम यूज कर रहे हैं और वो कितने हैं जो अंडर कंस्ट्रक्शन है। और मैं बताऊं ये कुल मिला के 15 पावर प्रोजेक्ट्स है जो हमने डिस्कस करने हैं। I hope चीजें समझ में आ रही है। चलते हैं आगे। देखो यहां पे मैंने वही बताया था आपको कि 32 में से हम अब क्या करेंगे, जो इंपॉर्टेंट है, जो हमारे लिए इंपॉर्टेंट है वो देखेंगे। और मैंने बताया था 15 प्रोजेक्ट्स है और 15 में हम क्या पढ़ेंगे, वो प्रोजेक्ट्स जो इन ऑपरेशन है, जो यूज कर रहे हैं हम, जिनसे इलेक्ट्रिसिटी हमें मिल रही है, और उसके साथ साथ वो प्रोजेक्ट्स जो अंडर एक्टिव कंस्ट्रक्शन है, जो अंडर कंस्ट्रक्शन है, जिनमें कंस्ट्रक्शन चल रही है। एक होता है कंस्ट्रक्शन रुक गई, गवर्नमेंट ने प्रोजेक्ट रोक दिया, वो नहीं, जो अंडर कंस्ट्रक्शन है, जहां पे कंस्ट्रक्शन चल रही है। कुल मिला के 15 प्रोजेक्ट है, ये 15 आप डेफिनेटली याद रखोगे, यहां से आपका क्वेश्चन बन जाएगा। ऑलरेडी 32 का भी लिस्ट मैंने बता दिया, सब कुछ अच्छे से होगा। आगे चलते हैं और सबसे पहले हम स्टार्ट करेंगे वो प्रोजेक्ट्स जो ऑपरेशन में है, जो आप यूज कर रहे हो, जहां से इलेक्ट्रिसिटी बन रही है और उस इलेक्ट्रिसिटी को हम यूज कर रहे हैं। तो हम चलते हैं यहां पे, ये कितने मैंने बोला, कुल मिला के 15 है, और जो प्रोजेक्ट्स हम यूज कर रहे हैं वो 10 है। कितने? 10 है। अब इसमें जो ये 10 प्रोजेक्ट है, 4 जेकेएसपीडीसी ने बनाए हैं। कौन कौन से याद रख लेना, Jammu Kashmir state power development corporation, आपको याद रहना चाहिए, आपको ये चीज याद रहनी चाहिए। देखो सबसे पहले बगलिहार को डिस्कस कर लेते हैं। आपको पता है बगलिहार 1 और 2 है, दोनों है, ऑलरेडी मैंने बताया। बगलिहार आपका कहां पे है? चिनाब नदी पे है। किस डिस्ट्रिक्ट में है? रामबन डिस्ट्रिक्ट में है, याद रख लेना। कैपेसिटी कितनी है? 450 एक की, 450 दूसरे की, टोटल कितनी है? 900 मेगावाट, ये भी याद रखोगे। और देखो बगलिहार 1 को कब कमीशन किया गया था? 2008 में, और बगलिहार 2 को 2015 में जब ये स्टार्ट हुआ। तो ये चीजें याद रखोगे, इंपॉर्टेंट हो जाती है आपके एग्जाम के लिए। कौन से प्रोजेक्ट पढ़ रहे हो? वो प्रोजेक्ट जो आप यूज कर रहे हो अभी के अभी, जिनसे इलेक्ट्रिसिटी अभी बन रही है। और सबसे पहले हमने डिस्कस क्या किया? बगलिहार 1 एंड 2 किधर है? रामबन में। किस नदी पे? चिनाब पे। कैपेसिटी क्या है? 450 मेगावाट दोनों की।
451 की 451 की, टोटल कितना हो जाता है? 900। आगे बढ़ते हैं, लोअर जहलिम। लोअर जहलिम मैंने आपको ऑलरेडी बताया, बारामूला डिस्ट्रिक्ट में इंपॉर्टेंट है। अच्छा, आपका ईयर है 78 79, याद रख लेना, कैपेसिटी है 105। और ये लोअर जहलिम भी किसके अंडर है? Jammu Kashmir state power development corporation. आगे चलते हैं, अपर सिंध। अपर सिंध आपका गांदरबल डिस्ट्रिक्ट में है, सिंध नदी पे, गांदरबल डिस्ट्रिक्ट में, कैपेसिटी 105, ईयर ऑफ कमीशन है 2001 2002, याद रख लेना। ये सारे के सारे प्रोजेक्ट जो चार प्रोजेक्ट है किसके अंडर है? Jammu Kashmir state power development corporation. हम चलते हैं आगे। अब देखो कौन से प्रोजेक्ट बता रहा हूं जो आप यूज कर रहे हो, जिनसे इलेक्ट्रिसिटी बन रही है, ठीक है। 32 में से कितने निकाले? 15। 15 में से 10 क्या है जो हम यूज कर रहे हैं अभी। ये देखो, ये आपका बगलिहार प्रोजेक्ट है, ये यहाँ पे पानी कलेक्ट किया जाता है, फिर एकदम से छोड़ दिया, नीचे टरबाइन होते हैं, टरबाइन रोटेट करते हैं और उससे आपकी क्या बनती है? इलेक्ट्रिसिटी। मैक्सिमम प्रोजेक्ट तो ऐसे हैं, कुछ प्रोजेक्ट ऐसे भी होते हैं ना जहां पे पानी जमा नहीं होता, तो पानी सीधे चलता है और टरबाइन रोटेट कराया जाता है, तो उनको हम बोलते हैं रन ऑफ रिवर प्रोजेक्ट्स। क्या बोलते हैं? Run off river projects. ये भी आपने याद रखना है कि कौन से प्रोजेक्ट्स रन ऑफ रिवर है। आगे देखेंगे उस चीज को भी, चलते हैं आगे। अच्छा, 10 प्रोजेक्ट्स मैंने बताए थे जो यूज कर रहे हैं, इन ऑपरेशन है। चार हमने डिस्कस कर लिए जो किसके अंडर है? JKSPDC, Jammu Kashmir state power development corporation. और यहां पे कुछ प्रोजेक्ट है जो NHPC, national hydro development power corporation के अंडर आते हैं। अब यहां पे ये 6 प्रोजेक्ट्स है और 10 हो जाएंगे जो यूज हो रहे हैं अभी, जिनसे इलेक्ट्रिसिटी बन रही है। नेक्स्ट है यहां पे एनएचपीसी के अंडर दुलहस्ती। दुलहस्ती मैंने ऑलरेडी बताया कहां पे, किश्तवाड़ में, यहां पे लिखा हुआ है। नदी कौन सी है? चिनाब। कैपेसिटी कितनी है? 390 मेगावाट, याद रखना है। ईयर ऑफ कमीशन क्या है? 2007। आई होप चीजें समझ में आ रही है। नेक्स्ट है हमारा सलाल। सलाल आपका रियासी में है, चिनाब नदी पे है, तो यहां पे लिखा भी हुआ है रियासी उधमपुर दोनों में आता है। कैपेसिटी आपकी 690 मेगावाट, ईयर ऑफ कमीशन है 8795, याद रखोगे। अच्छा आगे चलते हैं, उरी वन उरी टू मैंने बता दिया कहां पे, झेलम नदी पे। डिस्ट्रिक्ट कौन सा है? बारामूला। कैपेसिटी क्या है उरी वन की? 480, मैंने बताया था हाफ कर दो 240। किसकी? उरी सेकंड की। ईयर अगर याद रख सकते हो अच्छा है, नहीं रख सकते कोई टेंशन नहीं। उरी फर्स्ट का है 96 97 और उरी सेकंड क्या है? उरी सेकंड का है 13 14। तो ये चीजें याद रख लेना। आगे चलते हैं, देखो नेक्स्ट है आपका सेवा प्रोजेक्ट, सेवा नदी पे है और ये याद रखना ये आपकी रावी की ट्रिब्यूटरी है, बस इतना याद रखो इसमें। अच्छा किशन गंगा इंपॉर्टेंट हो जाता है, बांडीपुरा में है किशन गंगा प्रोजेक्ट और इसकी कैपेसिटी है 330 मेगावाट। कब बना? 2018। तो ये चीजें याद रखना क्योंकि किशन गंगा का जो प्रोजेक्ट है ये under Indus water treaty disputed आता है और बहुत इस पे चीजें हुई एंड फाइनली इसको जो इंडिया है ग्रीन फ्लैग मिल गया। तो ये आपके 10 प्रोजेक्ट है जो अभी तक मैंने कंप्लीट किए। कौन से? जो ऑपरेशनल है, जो हम यूज करते हैं, जिनसे हम इलेक्ट्रिसिटी बनाते हैं। और कितनी इलेक्ट्रिसिटी बनती है इनसे, इन सब प्रोजेक्ट से? यहाँ पे ये तो 6 का लिखा हुआ है, टोटल 10 का कितना हो जाता है? 3360 मेगावाट। याद रख लेना। देखो इस लेक्चर को एक दो बार देखना, रिपीटिशन में देखना, याद रह जाएगा। अब देखो ये तो वो प्रोजेक्ट हो गए जो हम यूज कर रहे हैं। अब वो प्रोजेक्ट जो अंडर कंस्ट्रक्शन है, कुछ याद नहीं रखना, बस 5 प्रोजेक्ट है जो अंडर एक्टिव कंस्ट्रक्शन है, मतलब कंस्ट्रक्शन होके हम यूज करने लगेंगे। और भी प्रोजेक्ट है जो अंडर कंस्ट्रक्शन है लेकिन एक्टिव कंस्ट्रक्शन नहीं है, ठीक है। मैंने बताया था ना कुल मिला के कितने 32, 32 में से हमने 15 निकाले, इन 15 में 10 क्या है ऑपरेशनल और 5 क्या है अंडर एक्टिव कंस्ट्रक्शन। अब इन 5 में आपका आता है पकलदुल। पकलदुल इंपॉर्टेंट है आपका, किश्तवाड़ में आता है पकलदुल। मरुसुदर मैंने ऑलरेडी बताया था, मरुसुदर जो ट्रिब्यूटरी है चिनाब की उस पे आता है। तो यहाँ पे बेसिन लिखा है इंडस, तो कंफ्यूज नहीं करना खुद को, ठीक है। पकलदुल आपका चिनाब नदी के मरुसुदर ट्रिब्यूटरी है, उस पे आपका पकलदुल प्रोजेक्ट कहां पे आता है? किश्तवाड़ में। देखो इसके बाद है परनाई, किरू, रेटले। रेटले इंपॉर्टेंट है, रेटले में भी काम चल रहा है, ये भी आपका चिनाब नदी पे है किश्तवाड़ में, याद रख लेना। कुंवर भी आपका चिनाब नदी में है किश्तवाड़ में, इस पे काम चल रहा है। परनई किरू उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, जो इंपॉर्टेंट है उन्होंने बता दिया। ये कौन से प्रोजेक्ट है जो कंस्ट्रक्शन में है। तो यहां पे मैंने आपको क्या बताया, मैंने आपको 32 प्रोजेक्ट्स बताए और उन 32 प्रोजेक्ट्स में 10 ऐसे बताए जो ऑपरेशनल है और 5 ऐसे बताए जो अंडर कंस्ट्रक्शन है। याद रख लेना, ये जो thank you मैंने यहां पे डाला है ना, ये लेक्चर कंप्लीट नहीं हुआ, इतना बता रहा हूं यहाँ पे, अभी चल रहा है, ठीक है। तो लेक्चर छोड़ के नहीं जाना। मैंने आपको इंपॉर्टेंट चीजें तो बता दी, जो प्रोजेक्ट याद रखने हैं वो सारा बता दिया, लेकिन कुछ और भी चीजें हैं जो आपने याद रखनी है यहाँ पे। अब वो कौन सी चीजें, देखो एक तो आपने रखने हैं रन ऑफ रिवर प्रोजेक्ट्स याद। इन 32 में से या इन 15 में, मेनली इन 15 में कौन से ऐसे प्रोजेक्ट है जो रन ऑफ रिवर प्रोजेक्ट है, मतलब जहां पानी कलेक्ट नहीं होता, सीधा पानी बहता है और इसी बहते हुए पानी से टरबाइन रोटेट करता है और इलेक्ट्रिसिटी बनाई जाती है। तो वो कौन से प्रोजेक्ट आते हैं, टेंशन नहीं लेना, पूरा का पूरा लिस्ट आपको टेबुलेटेड फॉर्म में मिल जाएगा आपके पीडीएफ में, टेंशन नहीं लेना। और कुछ हमारे माइनर प्रोजेक्ट्स, माइनर प्रोजेक्ट्स जिनकी कैपेसिटी 25 मेगावाट से नीचे होती है, ठीक है, या बहुत कम कैपेसिटी होती है। जैसे एक मैं बताऊं, एक प्रोजेक्ट है इकबाल, प्रोजेक्ट का नाम क्या है? इकबाल। इकबाल प्रोजेक्ट आपका कारगिल में है, तो इसकी कैपेसिटी क्या है? 25 से नीचे।
तो ये माइनर प्रोजेक्ट्स में आते हैं, तो इनका भी मैं आपको लिस्ट दे रहा हूं, कोई टेंशन नहीं है, आपको पीडीएफ में इसका लिस्ट मिल जाएगा। मैं क्यों इसको आगे नहीं बता रहा, मैं आपको रन ऑफ रिवर प्रोजेक्ट्स का लिस्ट नहीं बता रहा, माइनर प्रोजेक्ट्स का लिस्ट नहीं बता रहा, क्यों? क्योंकि मैं आपको पीडीएफ दे रहा हूं, इसका कुछ है ही नहीं, थोड़ा सा रहता है ये, और इसको आपको रीडिंग देनी है। इंपॉर्टेंट क्या था? इंपॉर्टेंट ये 32 है और इन 32 में ये 15। माइनर प्रोजेक्ट्स में आपने कुछ का नाम याद रखना है, जैसे इकबाल है, और ये मैं आपको पीडीएफ में दे रहा हूं। तो आई होप आपको ये आज का जो लेक्चर है बहुत अच्छा लगा, और यही आपके इंडस वाटर ट्रीटी का इकोनॉमिक पॉइंट भी है, क्योंकि इतने सारे प्रोजेक्ट्स है, इतनी सारी कैपेसिटी है हमारे पास इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करने की, लेकिन वो पूरी कैपेसिटी हम यूटिलाइज ही नहीं कर पा रहे। क्यों? इंडस वाटर ट्रीटी रेस्ट्रिक्शंस है। अब इंडस वाटर ट्रीटी क्या है ये मैं पढ़ा चुका हूं। अब ये जो रेस्ट्रिक्शंस है ना, इसकी वजह से आप फुली इस कैपेसिटी को यूज नहीं कर पाते, और जे एंड के जिसका इतना पोटेंशियल है इलेक्ट्रिसिटी बनाने का, हम आप खुद जानते हो, आप जे एंड के में रहते हो, आपको पता है बिजली कैसी होती है, नहीं तो इतना पोटेंशियल हमारे पास। तो ये एक नेगेटिव पॉइंट है यहाँ पे इंडस वाटर ट्रीटी का। हाँ, इसमें कुछ मॉडिफिकेशंस के लिए अभी एक डॉक्यूमेंट गया है, मे बी आगे ये क्या करते हैं, कैसे करते हैं, लेकिन एक देखो रिवर्स का नेचुरल फ्लो, उसको भी नहीं तोड़ना होता, क्योंकि अगर आप रिवर के साथ छेड़छाड़ करोगे तो फ्लड्स आएंगे, कैटेस्ट्रॉफ होगा। तो सारी चीजों को देखना पड़ता है और आगे बढ़ना पड़ता है। तो आई होप आपको ये पावर प्रोजेक्ट्स का लेक्चर समझ में आ गया। बाकी जो चीजें आपको पीडीएफ में भी मिल जाएंगी, बस पढ़ते रहो, अच्छा करो, रेस प्रैक्टिस करो, डेफिनेटली आपकी सिलेक्शन होगी। और ये भी बता रहा हूं, आपका syllabus भी ऑलमोस्ट कंप्लीट हो गया है। रणधीर सर आपके लेक्चर ले रहे हैं अभी, पंखिल सर लेक्चर कर रहे हैं, तो आपके लेक्चर्स भी हो रहे हैं, तो बस पढ़ते रहो। तो मिलते हैं अगले लेक्चर में, तब तक के लिए बाय एंड थैंक यू।